prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv, मैं हूं मनीष भदौरिया। बाबरी विध्वंस की आज तीसवीं बरसी है। आज ही के दिन उन्नीस सौ बयानवे में अयोध्या में स्थित बाबरी मस्जिद को गिरा दिया गया था। बाबरी विध्वंस की बरसी को देखते हुए यूपी के अयोध्या और Mathura में हाई अलर्ट घोषित करते हुए सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम कर दिए गए हैं। पुलिस प्रशासन ड्रोन से चप्पे चप्पे पर नजर बनाए हुए है और जगह जगह पुलिस बल तैनात कर दिया गया है। देखिए हमारी इस खास रिपोर्ट में।
अयोध्या में तीस साल पहले छह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को बाबरी मस्जिद का ढांचा गिराया गया था। इसके बाद कई हिंसक घटनाएं हुई और ये विवादित मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा, जिसके बाद साल दो हज़ार उन्नीस में सुप्रीम कोर्ट ने केस की सुनवाई कर फैसला दिया और विवाद को हमेशा के लिए खत्म कर दिया, जिसके बाद राम मंदिर बनना शुरू हो गया है। हालांकि इसके बाद भी तमाम संगठनों और नेताओं द्वारा इस मुद्दे को उठाया जाता रहा है। गौरतलब है कि तीस साल पहले आज ही के दिन अयोध्या में राम जन्मभूमि पर बने बाबरी मस्जिद के ढांचे को कार सेवकों ने ढहा दिया था, जिसकी आज यानी छह दिसंबर को तीसवीं बरसी मनाई जा रही है। हिंदू संगठन जहां इस दिन को शौर्य दिवस के रूप में मना रहे हैं, तो दूसरी ओर बाबरी कमेटी विरोध प्रदर्शन करती रही है। बता दें कि हैदराबाद में कुछ मुस्लिम महिलाएं बुर्का पहनकर सड़कों पर उतरी और बाबरी विध्वंस के खिलाफ प्रदर्शन भी किया। बाबरी मस्जिद विध्वंस का विरोध करने के लिए अपने घरों पर काले झंडे लगाए। बाबरी मस्जिद को फिर से बनाने का संकल्प लेने के लिए एकत्र हुई। जबकि Mathura में अखिल भारतीय हिंदू महासभा समेत कुछ हिंदूवादी संगठनों के ऐलान के बाद सुरक्षा बढ़ा दी गई है। इन हिंदू संगठनों ने ऐलान किया है कि छह दिसंबर के मौके पर वे ईदगाह परिसर में हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे। बता दें कि श्री कृष्ण जन्म स्थान के पास स्थित ईदगाह का मामला कोर्ट में लंबित है। हिंदू पक्ष का आरोप है कि मंदिर की भूमि पर कब्जा कर मस्जिद बनाई गई है। बहरहाल Mathura में चप्पे चप्पे पर भारी पुलिस बल तैनात है। हिंदू महासभा ने ईदगाह में लड्डू गोपाल की पूजा का भी ऐलान किया है, जिसके चलते श्री कृष्ण जन्मस्थान और शाही ईदगाह मस्जिद के आसपास की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। पूरे क्षेत्र को दो सुपर जोन, चार जोन और आठ सेक्टरों में बांटा गया है। आगरा जोन के करीब एक हजार दो सौ इकसठ जवान सुरक्षा में मुस्तैद किए गए हैं। तो वहीं हिंदू संगठन इस दिन को शौर्य दिवस के रूप में मनाते हैं और इस मौके पर अयोध्या में भी सुरक्षा के विशेष बंदोबस्त किए गए हैं। वहीं बाबरी कमेटी काला दिवस मना रही है।
वैसे बड़ी संख्या में लोगों का कहना है कि राम मंदिर मामले में सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद ये विवाद पूरी तरह से खत्म हो गया है, इसीलिए किसी तरह का प्रदर्शन नहीं किया जाना चाहिए। Bureau report, Prime T V.
हमारी खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश प्रदेश की खबरों के लिए देखते रहिए prime tv. नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प,
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।
चाणक्य की कूटनीति हूं मैं, आर्यभट्ट का आविष्कार हूं मैं, राजनीति की पराकाष्ठा हूं मैं, गरीबों की आवाज हूं मैं, क्योंकि प्राइम बिहार हूं मैं। प्राइम बिहार सिर्फ prime tv पर।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv, मैं हूं मनीष भदौरिया। उपचुनाव के बाद सभी सियासी पार्टियां नगर निकाय चुनाव की तैयारियों में जुट गई हैं। इसी बीच सत्रह मेयर के लिए आरक्षण सूची जारी कर दी गई है। इसी रिपोर्ट में हम आपको।